Hey guys, welcome back to my channel PreetiPranav और मैं हूँ प्रीति। आज का वीडियो है my night time skin care video. आज के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि मैं रात में सोने से पहले अपने स्किन का ध्यान कैसे रखती हूँ। इसके लिए मैंने सारे patanjali के प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं। मैं लास्ट टू टू थ्री मंथ्स से सारे patanjali के ही प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही हूँ और मैं इसके रिजल्ट से बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ। patanjali के प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा पॉकेट फ्रेंडली, बहुत affordable, बहुत सस्ते होते हैं। कोई भी प्रोडक्ट्स 80 और 100 रुपीज़ से ज़्यादा का नहीं है। साथ ही साथ ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स हैं इनके अपने स्किन पे। प्लस ये हर्बल है, इनमें ज़्यादा केमिकल्स नहीं हैं। अब सबसे पहले मैं मेरे बालों को हेयरबैंड की हेल्प से पीछे करूंगी ताकि मेरे बाल गीले ना हो। अब मेरे फेस पे जो मेकअप है मैं उसे रिमूव करने के लिए patanjali का कोकोनट ऑयल लूँगी। क्योंकि मेरी स्किन ऑयली है तो मैं इसमें थोड़ा सा patanjali का aloe vera gel मिक्स करूंगी। अब मैं इन दोनों की हेल्प से अपना मेकअप रिमूव करूंगी। ये दोनों मस्कारा और आईलाइनर को भी बहुत अच्छे से रिमूव कर देते हैं। इसके बाद मैं नॉर्मल वाटर से अपना फेस क्लीन कर लूँगी। अब मैं फेशियल फोम फेस वॉश लूँगी patanjali का। इसमें मैं एप्रिकॉट स्क्रब patanjali का, इन दोनों को मिक्स करके अपना फेस क्लीन करूँगी। मैं स्क्रब इसलिए ले रही हूँ क्योंकि मेरे फेस पे थोड़ा सा मेकअप है, तो मेकअप अच्छे से रिमूव हो जाए इसके लिए मैंने स्क्रब लिया है। मैं डेली स्क्रब यूज़ नहीं करती हूँ। आज मैं बाहर गई थी इसलिए फेस पे मेकअप था तो स्क्रब यूज़ करना पड़ा, नहीं तो मैं ऑल्टरनेट डेज़ में इसे यूज़ करती हूँ। अब मैंने इसे वाटर से बिल्कुल क्लीन कर लिया है। अब मैं अपना फेस पैड ड्राई कर रही हूँ बिल्कुल सॉफ्ट टॉवल से, बिल्कुल जेंटली। अब हम क्रीम लगाएंगे। क्रीम के लिए मैं डेली अपनी नाइट क्रीम यूज़ करती हूँ जो मैंने खुद ने बनाई है, बट आज मैं वो यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि हो सकता है आप में से कुछ लोग वो क्रीम ना बनाना चाहें। तो मैं आपको बता दूं कि मैं जनरली बहुत बार ऐसा होता है मैं सिर्फ aloe vera gel अपने फेस पे लगा करके सोती हूँ, मुझे और कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती अपने स्किन को हाइड्रेट करने के लिए। ये मेरे स्किन को कम्प्लीटली हाइड्रेट करके रखता है। अंडर आई क्रीम के लिए भी मैं मेरी homemade under eye cream cream apply करती हूँ, बट अभी मैं बादाम तेल जो कि patanjali का ही है उसे अपनी फिंगर्स पे लेके ऑल ओवर आई एरिया में उसे मसाज करूँगी। ऐसे मैं अपनी आई क्रीम अप्लाई करती हूँ। अब हैंड्स में लगाने के लिए मैं तेजस तेलम का यूज़ करती हूँ। मैं अपने हाथों और पैर में दोनों में मैं तेजस तेल अप्लाई करती हूँ रात में सोने से पहले। लिप्स के लिए मैं बहुत सालों से बोरो प्लस ही यूज़ करती आई हूँ, तो अभी भी मैं बोरो प्लस ही यूज़ करती हूँ। इसके अलावा मैं और कुछ भी यूज़ नहीं करती।
अब जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे फेस में दो पिंपल्स हैं, तो इनके लिए मैं जब भी मुझे पिंपल होता है तो मैं यही करती हूँ। ये है दिव्य कांति लेप, इस पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है। मैं बिल्कुल थोड़ा सा दिव्य कांति लेप लेती हूँ, इसमें मैं थोड़ा सा नींबू का रस ऐड करती हूँ। इसका अच्छा सा पेस्ट बना के मैं जहाँ भी मुझे पिंपल हुआ रहता है उस पर अप्लाई कर लेती हूँ। जब मैं मॉर्निंग में उठती हूँ पिंपल छोटा हो चुका होता है, जो दर्द रहता है पिंपल का वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका होता है, बिल्कुल भी पेन नहीं होता रहता है पिंपल का, क्योंकि जनरली नए पिंपल बहुत ज़्यादा पेनफुल होते हैं, तो ये पेन को भी रिमूव करता है और पिंपल को ठीक करता है। अब मेरी नाइट केयर रूटीन हो चुकी है स्किन के लिए। अब मैं मेरे बाल को कॉम करूँगी। कॉम करके मैं एकदम ढीली सी पोनी टेल बनाती हूँ डेली सोने से पहले, and then I am ready. अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो please hit on like button और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और ये मेरी आंखों के पास आपको हल्का सा ये गीलापन दिख रहा होगा, ये aloe vera gel है जो कि विद इन फाइव मिनट्स मेरी स्किन अब्जॉर्ब कर लेती है और स्किन बिल्कुल नॉर्मल हो जाती है। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Please like my video and subscribe to my channel. Bye bye guys. Me on Roposo, Instagram, Google Plus and Facebook. मेरा यूज़र नेम है PreetiPranav और लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है।